तो फिर से आप सभी को एक नए वीडियो पर स्वागत करता हूँ। मैं हूँ रोशन और आप देख रहे हैं DIGITAL ZONE RAUSHAN। जैसा कि आप सभी को पता ही है कि जो 2020 से 23 सेशन के लिए ऑनलाइन एडमिशन स्टार्ट हो चुका है, जो पार्ट टू में एडमिशन के लिए है, जिनका रिजल्ट नहीं आया है तो उनका भी एडमिशन हो रहा है, यानी कि जो पार्ट टू में एडमिशन है सभी को हो रहा है, रिजल्ट आया है अथवा नहीं आया है तो सभी का एडमिशन हो रहा है। तो चलिए आपको एडमिशन का प्रोसेस दिखाता हूँ कि एडमिशन कैसे कैसे लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मन में किसी भी तरह का सवाल आएगा तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आप मोबाइल से कर लीजिएगा, मोबाइल से ही मैं करके दिखा रहा हूँ, आप मोबाइल से भी बिल्कुल आसान तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पर सर्च बॉक्स है, इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर लिखिएगा Rlsy college, इसको सर्च कीजिएगा। ओके, सर्च करने के बाद पेज इस तरह से ओपन होगा, जो राम लखन सिंह यादव कॉलेज औरंगाबाद बिहार दिख रहा है, यहाँ पर लिखा हुआ है, सारा डिटेल आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ थ्री डॉट है, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ अगर शो नहीं हो पाता है तो आप क्या कीजिएगा, इसको डेस्कटॉप मोड कर लीजिएगा। यहाँ से डेस्कटॉप मोड करने से आपको बिल्कुल सही तरीके से यहाँ पर सारा डिटेल शो होने लगेगा। यहाँ पर क्लिक कीजिएगा थ्री डॉट पर, यहाँ पर लिखा है ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल, इस पर क्लिक कीजिएगा। वैसे इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जहाँ से इसी वाले वेबसाइट पर डायरेक्ट चले आइएगा। यहाँ पर आइएगा, यहाँ पर डिग्री एडमिशन लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लिखा हुआ है admission will be close five P M, पाँच बजे के बाद एडमिशन क्लोज हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको check your allotment for this college, यहाँ पर आपको रेफरेंस नंबर डालना है। रेफरेंस नंबर आपको कॉलेज के वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर ईयर सेलेक्ट कीजिए पार्ट टू, इसके बाद सर्च सर्च करेंगे तो आपको डिटेल्स इस तरह से देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको सारा डिटेल लिखा हुआ है, जैसे अलॉटमेंट यूनिक नंबर, जो रेफरेंस नंबर हुआ, नाम यहाँ दिखा है, फादर नेम, मोबाइल नंबर यहाँ नहीं दिया हुआ है, इनका ईमेल आईडी नहीं दिया हुआ है। आपको सब यहाँ शो करेगा। पार्ट टू में एडमिशन लेना है, प्रोग्राम का नाम यहाँ सेलेक्ट कीजिए बीए, जो भी आपका होगा उसके अनुसार यहाँ पर फिर से क्लिक कीजिएगा तो आपको एशियंट हिस्ट्री है, जो आपका ऑनर्स होगा इस तरह से शो होगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर लिखा है क्लिक here for admission, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एडमिशन के लिए ओपन हो जाएगा पोर्टल, इस तरह से होगा। जो यहाँ पर आपको, जो आपको पहले तो आपको पार्ट वन का एडमिट कार्ड आपको रखना होगा। एडमिट कार्ड के अनुसार यहाँ पर सारा डिटेल फिल करना होगा। जैसे पहले यहाँ पर लिखा है यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर, तो आपको कॉलेज के एडमिट कार्ड जो होगा, जो एग्जाम दिए होंगे एडमिट कार्ड पर आपको लिखा होगा, उसी को रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर डालना है। यूनिवर्सिटी रोल नंबर डालना है, जो कॉलेज वाला जो होगा एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड पर होगा। इसके बाद कॉलेज रोल नंबर जो रिसिप्ट पर आपका होगा, जो एडमिशन रसीद होगा ना पार्ट वन का, उसी पर यहाँ पर कॉलेज का रोल नंबर दिया होगा। ओके, यहाँ पर डाल लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको फादर नेम लिखा हुआ है, आपका गलत हुआ तो सुधार लीजिएगा यहाँ पर। ओके, यहाँ पर माता जी का नाम लिखना है। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है, इस तरह से कैलेंडर्स के अनुसार सेलेक्ट कर लीजिएगा जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा। इसके बाद यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए जो भी आपका होगा। इसके बाद कैटेगरी लिखा हुआ है, यहाँ पर रिलीजन सेलेक्ट कीजिएगा, जो भी आपका रिलीजन होगा इस तरह सेलेक्ट कीजिएगा। आधार नंबर यहाँ पर फिलअप कीजिएगा। इसके बाद नीचे आइएगा, डिसेबिलिटी होंगी जैसे दिव्यांग, ये सब तो इनमें से सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो आप नॉट एप्लीकेबल पर क्लिक कर दीजिएगा। ओके, इसके बाद यहाँ पर आपको एड्रेस पूरा फिलअप कर लेना है। एड्रेस फिल करने के बाद यहाँ पर स्टेट का नाम सेलेक्ट कर लेना है इस तरह से। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख लीजिएगा, पिन कोड लिख लीजिएगा, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी यहाँ पर टाइप कर लीजिएगा। ओके, यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर अब आता है apply for the degree course. Degree course वाले में आएंगे यहाँ पर। इसके बाद आपको यहाँ पर सब्सिडरी का ऑप्शन आएगा, सब्सिडरी पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ से जो भी सब्सिडरी होगा, जैसे पॉलिटिकल, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, सोशोलॉजी, जो भी होगा आप अपने अनुसार रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर सब्सिडी टू पेपर आता है, इसमें से भी आप जो आपका एडमिट कार्ड पर अवेलेबल होगा उसी के अनुसार यहाँ पर फिलअप कीजिएगा। इसके बाद नीचे आइएगा कंपोजिशन। कंपोजिशन में आपका जो जैसे हिंदी कंपोजिशन हो या उर्दू या हिंदी या इंग्लिश होगा, या तो केवल हिंदी होगा सौ नंबर का, तो इसमें सौ नंबर वाला सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ upload part one admission slip, जो पार्ट वन का एडमिशन स्लिप होगा उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ से। इसके बाद यहाँ पर लिखा पार्ट वन मार्कशीट या एडमिट कार्ड, यहाँ पर डाल लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर मार्क्स डालिएगा, जैसे मार्क्स दिया हुआ है तो मार्क्स तो अभी एडमिट कार्ड है लेकिन अभी रिजल्ट नहीं आया है, तो क्या कीजिएगा इसके जगह पर, तो इसके जगह पर आप जीरो डाल दीजिएगा। यहाँ पर लिखा हुआ put marks zero if result is waiting, यानी कि रिजल्ट वेटिंग में होगा तो यहाँ पर आप जीरो डालिएगा। ओके, इसके बाद यहाँ पर अपलोड में आना, डॉक्यूमेंट में अपलोड फोटोग्राफ डालना है, सिग्नेचर डाल लेना है। सिग्नेचर डालने के बाद यहाँ पर चेक बॉक्स करने के बाद सबमिट कीजिएगा। तो यहाँ पर पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाएगा, पेमेंट कर लीजिएगा। पेमेंट करने के बाद अपने कॉलेज में जाकर वेरिफिकेशन करा लीजिएगा सारा डॉक्यूमेंट लगाकर। तो इस तरह से आप अपना एडमिशन के लिए आप अपना अप्लाई कर सकते हैं। जो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर दिए, मन में किसी भी तरह का सवाल आएगा तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा।